नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Netizen Tutor पर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके SSC CGL 2022 tier one result के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आप किसी भी अदर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, railway, SSC, banking, UP triple SC, किसी भी एग्ज़ाम से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, आपके SSC CGL pre exam first से लेकर थर्टीन ऑफ दिसंबर तक कंडक्ट करवाए गए। उसके बाद 18 दिसंबर को आपकी आंसर की आउट की गई। दोस्तों, आंसर की में आप सभी ने अपना स्कोर चेक कर लिया होगा और जिनका भी स्कोर दोस्तों हंड्रेड एट प्लस है या फिर हंड्रेड टेन प्लस है तो वो बिल्कुल सेफ़ है, अच्छा स्कोर है, क्योंकि इस बार वैकेंसी अच्छी है तो आपकी कट ऑफ कम ही रहेगी। तो जनरल कैटेगरी से अगर आपका रॉ स्कोर हंड्रेड टेन प्लस बन रहा है तो आप बिल्कुल सेफ़ हैं, क्योंकि अभी दोस्तों आपका नॉर्मलाइजेशन भी होगा, क्योंकि टोटल फोर्टी शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन होगा ही होगा। और एसएससी में दोस्तों आपका फाइव टू सिक्स मार्क का नॉर्मलाइजेशन आपको देखने को मिलता है। अब दोस्तों हम बात करने वाले हैं आपके टीयर वन रिज़ल्ट के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं, आपके स्टेनोग्राफर और सीपीओ दोनों ही रिज़ल्ट आपके डेढ़ महीने के अंदर जारी कर दिए गए थे, लेकिन दोस्तों सीजीएल के रिज़ल्ट अभी तक आपका आउट नहीं किया गया है, जिसकी वजह से कैंडिडेट्स काफ़ी ज़्यादा रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा एंग्शियस हैं कि आखिर इसका रिज़ल्ट कब आउट किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों आपका डेढ़ महीने से ज़्यादा हो गया है। वहीं दोस्तों अगर एक बार हम रिज़ल्ट की बात करें एक्सपेक्टेड, तो दोस्तों कल थर्टी जनवरी को आपका रिज़ल्ट एक्सपेक्टेड था, बट आपका रिज़ल्ट कल आउट नहीं किया गया। तो उम्मीद है कि शायद आपका जो रिज़ल्ट है आज थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी या फिर दोस्तों आज नहीं आता है तो शायद कल या दोस्तों परसों दो विद इन टू डेज़ आपका जो रिज़ल्ट है आउट कर दिया जाएगा। हाल ही में दोस्तों एसएससी के पास जो रिज़ल्ट डिले को लेकर जो न्यूज़ सामने आ रही है वो ये है कि अभी एसएससी दोस्तों कंफ्यूज है कि आगे कितने गुना कैंडिडेट्स को यहाँ पर लेना है सेकंड ईयर के लिए, क्योंकि वैकेंसी अच्छी है दोस्तों। तो यहाँ पर अगर दो गुना या यहाँ पर दोस्तों अगर आपके कैंडिडेट ज़्यादा बुलाए जाते हैं तो आपका जो मेंस एग्ज़ाम है वो मल्टीपल शिफ्ट में कंडक्ट करवाना पड़ेगा, जिसकी वजह से मेंस में भी इस बार नॉर्मलाइजेशन देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों रिज़ल्ट में डिले होने का पूरा इफेक्ट आपकी मेंस की एग्ज़ाम डेट पर भी पड़ेगा। अगर रिज़ल्ट आज नहीं आता है तो दोस्तों आपका मेंस का जो एग्ज़ाम जो पहले हम मार्च के फर्स्ट वीक में एक्सपेक्ट कर रहे थे वो मार्च के फर्स्ट वीक में नहीं होगा।
अगर रिज़ल्ट आज आपका नहीं आता है। एनी how दोस्तों, अगर रिज़ल्ट थोड़ा और डिले होता है तो आप समझ लेना आपका जो मेंस का एग्ज़ाम है वो या तो मार्च के लास्ट में होगा या फिर अप्रैल के स्टार्टिंग में, क्योंकि दोस्तों मैक्सिमम आपको वन मंथ का टाइम तो दिया ही जाएगा मेंस की प्रिपरेशन के लिए। और जैसा कि आप जानते हैं आपकी सी एच एस एल कंडक्ट करवाने हैं मार्च में, तो मार्च की स्टार्टिंग में ही सिर्फ आपका फ्री है। अगर तब एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होता है मेंस तो दोस्तों या तो फिर आपका अप्रैल के स्टार्टिंग में होगा या फिर मार्च के लास्ट में होगा, यानी आपको थोड़ा और समय मिलेगा। तो आप इस समय का दोस्तों अच्छे से यूटिलाइजेशन करते हुए अपनी मेंस की प्रिपरेशन करते रहिए। बाकी दोस्तों रिज़ल्ट का वेट ना करें, जिनका भी स्कोर हंड्रेड प्लस है, हंड्रेड टेन प्लस है, बिल्कुल अपनी मेंस की तैयारी करती रहिए। जैसे ही रिज़ल्ट आएगा हम आपको तुरंत इन्फॉर्म करेंगे। वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इसी प्रकार की अपडेट के लिए आप हमारा चैनल Netizen Tutor सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।